Senior actor Anupam Shyam Mumbai के गोरेगांव स्थित हॉस्पिटल के आईसीयू में भर्ती हैं। बताया गया है कि उनकी किडनी में इन्फेक्शन बढ़ जाने के कारण उनकी हालत नाजुक बनी हुई है। Anupam बीते नौ महीने से डायलिसिस पर थे। वहीं वो आर्थिक तंगी से भी गुजर रहे हैं। उनके परिवार ने इलाज के लिए Bollywood जगत से मदद भी मांगी है। उधर अब Anupam shyam को मदद मिलना शुरू भी हो गई है। एक इंटरव्यू में Anupam के भाई अनुराग श्याम ने बताया कि एक्टर Manoj vajpayee ने एक लाख रुपए की मदद की है। हालांकि उन्हें इलाज के लिए करीब तीन लाख रुपए की जरूरत है। वहीं अब Sonu sood भी Anupam की मदद के लिए आ गए हैं। Sonu sood ने अपने ट्वीट में लिखा है कि वो Anupam का इलाज कर रहे डॉक्टर्स के संपर्क में हैं और वो उनकी हर संभव मदद करेंगे। आपको बता दें कि अभी भी Anupam shyam की हालत नाजुक बनी हुई है और वो अभी भी आईसीयू में हैं। Bollywood और टीवी से जुड़ी ऐसी ही लेटेस्ट खबरों के लिए चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें। धन्यवाद।